हेलो दोस्तों, मैं आपके लिए देखिए कि बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन लेकर आई हूँ Blouse का, और ये मैं PART=1 में बता रही हूँ आपको बॉर्डर कैसे बनाना है। तो इसमें मैंने चौदह फंदे डाले हैं, फोर्टीन, और ये येलो कलर। तो इसको इसको हम पहली रो इसमें सीधी तरफ से भी उल्टी और उल्टी तरफ से भी उल्टी बना लेंगे, और ये डिज़ाइन सीधी तरफ से रखा जाएगा। और दोस्तों मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया, और जिन्होंने सब्सक्राइब किया है उसका दिल से धन्यवाद। अगर दोस्तों आपको कहीं से भी समझ नहीं आता तो आप मेरे INSTAGRAM पर जाकर मुझे पूछ सकते हो। ये देखिए उल्टी तरफ, उल्टी तरफ से भी मैं इस रो को उल्टी उल्टी ही बनाऊंगी। अभी यहाँ देखिए दोस्तों, इस तरफ हमें फली बनाते जाना है, इस तरफ भी और इस तरफ भी। हमें ये वाले फंदे जैसे हमने उल्टी साइड में बनाया था तो इस साइड में हम ऐसे इस फंदे को ऐसे उतार लेंगे और धागा अपनी तरफ रखेंगे। जब भी आप इस तरफ आओगे तब भी, और जब उल्टी साइड जाओगे इस तरफ से तब भी ऐसे ही। तो हम ये उल्टे बना लेते हैं, दो तीन चार पाँच, ये छः, धागा पीछे की तरफ, ये दो दो चार छः, और ये एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, और ये वाला फंदा सीधा, और यहाँ पर ये जाली बनेगी। यहाँ पर फंदे बढ़ते जाएंगे और यहाँ पर फिर छः फंदे, दो दो चार छः फंदे ये उल्टे।
ऐसे देखिए, और उल्टी तरफ से भी आपको ऐसे ही ये फंदा इस तरीके से उतारना है और फिर धागा अपनी तरफ, फिर ये सारी रो उल्टी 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 रो में दोस्तों इस सारी रो को हम उल्टी उल्टी ही बनाएंगे। और यहाँ पर देखिए ऐसे नहीं, इस तरीके से पीछे से लाकर ऐसे, और फिर देखिए सीधी तरफ इस फंदे को ऐसे उतारेंगे, धागा अपनी तरफ, और ये फिर छः फंदे फिर उल्टे, एक हमने उतारा और पांच फंदे ये उल्टे। ये हर रो में ऐसे ही होंगे। और यहाँ पर देखिए ये वाला फंदा, यहाँ पर जो ये वाला फंदा होगा सीधा, यहीं पर ही जाली बनेगी। ये ऐसे धागा अपनी तरफ करके इस सीधे फंदे के बाद जाली बनेगी, इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पर हमें ऐसे ये सीधा और धागा अपनी तरफ और ये छः उल्टे। दोस्तों यहाँ पर हमें छः फंदे बढ़ाने हैं, छः जाली बनाकर छः फंदे बढ़ा देने हैं। तो मैं इसमें छः फंदे बढ़ाकर फिर आपको आगे बताती हूँ आगे कैसे करना है। और उल्टी रो दोस्तों उल्टी उल्टी ही बनेगी। देखिए मैं छठी जाली पर ही आ गई हूँ। तो यहाँ पर क्या ध्यान देना है, देखिए हमने एक ये वाला फंदा और एक ये वाला फंदा सीधे रखे थे और बीच में जाली बनाई थी, तो छः फंदे बीच के होंगे और एक फंदा इस तरफ, एक फंदा ये वाला सीधा। तो यहाँ पर टोटल आठ फंदे हो जाएंगे दोस्तों। यहाँ पर ये आपको ध्यान रखना है ताकि आप इसमें देखिए एक फंदा हो गया, ये वाला जाली का एक, दो और ये तीन, ये तीन फंदे, चार, पाँच, छः, सात और ये आठ। यहाँ पर हमारा ये डिज़ाइन कंप्लीट हुआ। और ऐसे ही आपको ब्लैक कलर, मैं इसमें ब्लैक कलर लगा रही हूँ तो उसमें ना थोड़ा दिखाई नहीं देता, तो उसमें मैं यही फार्मूला बताऊंगी आपको। यहाँ पर सीधे जब आपके आठ हो जाएं तो यहाँ पर आपकी जाली कंप्लीट। तो यहाँ पर क्या करना है, देखिए ऐसे दो का एक, जो हमने छः फंदे बढ़ाए थे और यहाँ पर वही छः फंदे घटा देंगे, दो, तीन, चार, पाँच और ये छठे में दोस्तों हमें दूसरा कलर लगाना होगा। हर उसमें ऐसे ही जब आप ब्लैक से येलो पर आओगे तब भी आप ऐसे ही करोगे। यहाँ पर मैं यहाँ पर ये ऐसे छः फंदे कम हो गए और इसे येलो को यहीं पर छोड़ देंगे और यहाँ पर फिर उल्टी उल्टी ये रो, जैसे उल्टे में हम उल्टी रो कंप्लीट करते हैं ऐसे ही। तो देखिए सीधी तरफ से यहाँ पर भी ऐसे ही जैसे हमने येलो कलर में करा था वैसे ही यहाँ पर छः फंदे, एक फंदा उतारा और ये पांच फंदे उल्टे। और यहाँ पर देखिए सीधा फंदा है तो यहाँ पर ये सीधा फंदा और धागा अपनी तरफ और एक ये वाला सीधा फंदा यहाँ पर जाली, यहाँ पर फंदा बढ़ना शुरू होगा और ये छः फंदे फिर उल्टे। तो दोस्तों मैं आपको ये बिल्कुल सारा कंप्लीट करके फिर दिखाती हूँ मैंने कितने इसमें बॉर्डर में कितने डिज़ाइन बनाए हैं। देखिए दोस्तों मैंने ये यहाँ तक कंप्लीट कर लिया। ये मेरे एक दो तीन चार ब्लैक के बने हैं, चार ही येलो कलर में बने हैं। तो जितनी आपकी कमर होगी उसके हिसाब से आप बना लीजिए। ये अगर मैं इसे नहीं खींचूंगी तो नॉर्मल उससे ये तेरह इंच का होगा। अगर मैं इसको थोड़ा ऐसे खिंचाई करूँगी तो ये पंद्रह इंच कमर का रहेगा, क्योंकि हमें खींच थोड़ा खींच कर ही रखना होगा। अगर हम ऐसे ही नॉर्मल रखेंगे तो ये लूज हो जाएगी। ऐसे ये तेरह है और खींच कर पंद्रह हो जाएगा। और देखिए तो यहाँ पर मैं आपको फंदे उठाना बताऊंगी, फंदे यहाँ पर कैसे उठाए जाएंगे। ये देखिए उल्टी साइड से आप उल्टी साइड से लेंगे इसको और यहाँ पर ये जो जाली बनी हुई है, यहाँ पर ये जाली बनी हुई है, यहाँ पर आप एक एक फंदा उठाते जाओगे जितने भी आपके यहाँ फंदे बनेंगे। अगर इसके उठाने के बाद आपके फंदे कम बनते हैं तो आप इसमें फंदे बढ़ा लीजिएगा उसके बाद। तो यहाँ पर ये देखिए दोनों तरफ से दिखाती हूँ मैं, यहाँ पर भी ये और इस तरफ से भी ऐसे ये जाली के पास से एक एक फंदा उठाएंगे।
तो मैं ये फंदे उठा लेती हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ फिफ्टी फंदे उठा लिए हैं, मेरे यहाँ पर फिफ्टी फंदे ही उठे हैं। अगर आपके ज़्यादा हैं तो ठीक है। तो यहाँ पर मैं सत्तर फंदे रखूँगी, यहाँ कमर के हिसाब से यहाँ सत्तर फंदे रखूँगी और दस में उस यहाँ पर पचास हैं तो मैं यहाँ पर बीस बढ़ा लेती हूँ। और यहाँ पर कैसे करना है, ये रो भी उल्टी उल्टी होगी और उल्टी तरफ से भी उल्टा उल्टा ही बनेगा, सीधी तरफ से भी और उल्टी तरफ से भी। यहाँ पर देखिए यहाँ पर येलो कलर का ये उल्टी साइड से देखिए यहाँ पर, पर ये इस तरफ से ही ये सीधा माना जाएगा। तो हम यहाँ पर ये रो सीधी सीधी बनाएंगे। ये वाली रो तो सीधी सीधी बनाएंगे और उल्टी तरफ से भी सीधा बनाएंगे। ऐसे बना लेंगे तो ये सही से फिट हो जाएगा। देखिए वैसे तो मैं सीधी तरफ से ही बना लेती, तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से होता है जो अच्छा नहीं लगता। और इस से ये सीधा, तो मैं इस रो को भी निकाल लेती हूँ सीधा सीधा। और उल्टी तरफ से भी आपको ये रो सीधी निकालनी है, फिर सीधी तरफ से भी सीधी, ऐसी सीधी सीधी रो निकाल लेने के बाद देखती हूँ मैं कितनी रो निकालूंगी। और दोस्तों मैं यहाँ पर फंदे बढ़ाना भूल गई, तो मैं यहाँ पर फंदे बढ़ा लेती हूँ। आप इसमें अपने हिसाब से, कमर के हिसाब से रखिएगा। मैं इसमें सेवेंटी फंदे बढ़ाऊंगी और ये मेरे फिफ्टी हैं, तो इसमें बीस फंदे और बढ़ जाएंगे। देखिए एक रो मैंने उल्टी तरफ से निकाल ली और एक सीधी तरफ से। सीधा तरफ इस तरफ से होगा, मैं बार बार आपको बता रही हूँ कि ताकि आप थोड़ा सा इसमें ध्यान दें। और ये उल्टी तरफ होगा। वैसे यहाँ पर दोनों तरफ से ही उल्टी उल्टी रो निकलेगी।
मतलब जो मैंने आपको बताया था सीधी तरफ से। अब ये सीधा है तो यहाँ पर सीधा सीधा ही बनाऊंगी मैं, और उल्टी तरफ से भी सीधा सीधा, तो दोनों तरफ उल्टी उल्टी सिलाई बन जाएगी। और मैं आपको आगे बताऊंगी कि मैं कितनी रो निकालने के बाद कितनी रो, रो निकलेगी यहाँ पर, क्योंकि हमें यहाँ पर ये कवर करना है। यहाँ तक हमें वे हमें ये बनानी होगी यहाँ तक। देखिए इस यहाँ तक बनाना होगा, इसलिए मैं यहाँ पर आपको रो निकाल कर बताऊंगी कि मेरी कितनी रो निकली है यहाँ पर। देखिए मेरी इसमें कितनी रो बनी है। ये है सीधी साइड और इसमें एक दो तीन चार पाँच, पाँच सौ सीधी तरफ बनी है और छः उल्टी तरफ। ये जो बना है ये उल्टी तरफ से है, तो यहाँ पर छः रो उल्टी तरफ से बनी है और पांच रो सीधी तरफ से। और मैं यहाँ पर उल्टी तरफ आ गई हूँ, तो मैं यहाँ पर मैंने यहाँ पर फिफ्टी फंदे उठाए थे, तो ट्वेंटी फंदे यहाँ पर बढ़ाए थे, सेवेंटी हो गए थे, तो यहाँ पर टेन फंदे में और बढ़ा लूँगी, एट्टी फंदे खुल रखूँगी। आप अपनी कमर के हिसाब से रखिएगा और अपने चेस्ट के अनुसार से आपको कितने फंदे लेने हैं कम ज़्यादा उसके हिसाब से ले सकते हो। और यहाँ पर ये रो उल्टी उल्टी बनेगी और यहाँ पर टेन फंदे में बढ़ा लूँगी। और अगली सीधी रो में आपको मैं डिज़ाइन बनाना बताऊंगी। और ये देखिए दोस्तों मेरा इसमें ये यहाँ पर ऐसे यहाँ तक बन गया है, यहाँ तक। तो आगे मैं यहाँ पर डिज़ाइन बताऊंगी आपको सीधे रो में डिज़ाइन कैसे बनाना है। तो यहाँ पर फंदे कैसे बढ़ाने हैं, देखिए एक फंदा ये ऐसे बढ़ाऊंगी मैं इस तरीके से। यहाँ पर टेन फंदे बढ़ाकर एट्टी फंदे बना लेती हूँ। यहाँ पर मैं सीधी साइड में आ गई हूँ, तो यहाँ पर मैं आपको डिज़ाइन बनाना बताऊंगी। और एट्टी फंदे यहाँ पर मैंने कंप्लीट कर लिए। तो यहाँ पर टू के मल्टी में फंदे रखे जाएंगे और चार फंदे एक्स्ट्रा दोनों तरफ, दो दो फंदे स्टिच के लिए, दो फंदे ये दो सीधे दो उल्टे। और देखिए यहाँ पर जो ये दो फंदे हैं, ये पहले वाला फंदा छोड़कर ये दूसरे वाला फंदा होगा। पहले हम इस फंदे को बनाएंगे।
ऐसे ही, और फिर इस फर्स्ट वाले को बनाएंगे इस तरीके से, और धागा अपनी तरफ दो उल्टे, धागा पीछे। देखिए ये वाले फंदे हैं, इस तरीके से ये बना लिया, फिर ये वाला, और फिर हम उतार देंगे इसको। थोड़ा लूज लूज ही बनाइएगा ताकि ये बहुत अच्छे से बनकर आए। देखिए दो उल्टे और ये दो सीधे, फिर वैसे ही पहले ये वाला फंदा ऐसे ही छोड़ेंगे और इस वाले सेकंड फंदे को ऐसे बनाएंगे और फिर फर्स्ट फंदे को सीधा, और फिर धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे। तो इस रो को मैं यहाँ कंप्लीट कर लेती हूँ। तो ऐसे ही आप इसके इसको रिपीट करते जाइएगा और उल्टी साइड में सारी रो उल्टी उल्टी, सीधी साइड में फिर वही दोबारा से ऐसे ही आप जैसे हमने फर्स्ट रो में डिजाइन रखा था सेम ऐसे ही दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, ये दो फंदे उल्टे, ऐसे ही पहले सेकंड फंदे को बनाएंगे इस तरीके से, फिर फर्स्ट फंदे को, फिर धागा अपनी तरफ, दो उल्टे। सीधी साइड में ऐसे ही डिजाइन रखेंगे और उल्टी साइड में सारी रो उल्टी उल्टी, तो ये डिजाइन ऐसे ही बनता चले जाएगा। देखिए दोबारा से बताती हूँ, यहाँ पर ये सेकंड फंदा और फिर फर्स्ट फंदा, ऐसे बहुत प्यारा सा डिजाइन बनकर आ जाएगा। तो मैं अब आपको अगली वीडियो में बताऊंगी कि इसमें आर्म होल में कितना बनाकर मैं आर्म होल को घटाऊंगी और हमें ये मुंडे में कितने फंदे रखने हैं, तो सेकंड पार्ट में मैं आपको बताऊंगी। तो ये आप ऐसे ही रिपीट करते जाइए तो बहुत ही अच्छा डिज़ाइन बनकर आएगा। तो thank you दोस्तों। और यहाँ पर देखिए बाद में यहाँ पर हम ऐसे है ये, तो इस तरीके से यहाँ पर चाहे आप मोती लगाएं, चाहे यहाँ पर छोटे वाले स्टोन लगाएं, जैसा भी आप लगाना पसंद करते हो वो लगा सकते हो। और देखिए ये यहाँ तक बनकर तैयार हो गया है।